प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम पोएम caterpillar की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे collective nouns क्या होते हैं। तो कलेक्टिव नाउन की डेफिनेशन है, A collective noun is the word used to represent a group of people, animals or things. A collective noun या जो है उस वो एक लफ्ज़ होता है जो कि ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों के ग्रोह को या एनिमल्स जानवरों को या मुख्तलिफ चीज़ों को आ, के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हम army of soldiers, special trained लोग होते हैं तो हम उनके लिए जो सिपाही हैं उनकी आर्मी होती है। तो आर्मी जब हम बोलेंगे तो इसका मतलब होगा कि बहुत ज़्यादा लोग हैं। फिर है अ फ्लाइट ऑफ बर्ड्स, के फ्लाइट जो परिंदे हैं वो एक ग्रोह में उड़े हैं तो उनको अ फ्लाइट ऑफ बर्ड्स कहेंगे। फिर इसी तरह फ्लॉक ऑफ शीप्स, जो जानवर होते हैं जैसे भेड़ें हैं तो इनको फ्लॉक कहते हैं, फ्लॉक ऑफ शीप यानी जो लोग भेड़ों के रेवड़ पालते हैं तो उसको फ्लॉक कहते हैं। फिर है अ क्राउड ऑफ पीपल, लोगों का मजमा, क्राउड जो है लोगों के मजमे के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह जैसे ये जुमला है, a crowd of people walked across the market. Crowd मजमे को कहते हैं, पीपल लोग, वॉक्ड पैदल चलना, अक्रॉस पार और मार्केट बाजार, के लोगों का एक मजमा था जो मार्केट के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पैदल चल रहा था। फिर इसी तरह है जो फूलों का गुलदस्ता है उसके लिए बुके लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। बुके में टी साइलेंट है, अ बुके ऑफ फ्लावर्स, फूलों का गुलदस्ता। She brought a bouquet of flower for me, इसका Urdu तर्जमा है वो लड़की, शी लड़की के लिए इस्तेमाल होता है। लाई, ब्रिंग का जो फेल माजी है, पास्ट टेंस है, वो ब्रॉट है। Bouquet of flower for me, वो लड़की मेरे लिए फूलों का गुलदस्ता लाई। इसी तरह फ्लॉक ऑफ बटरफ्लाइज, बटरफ्लाइज जो हैं वो इकट्ठी होके अगर जा रही हो तो हम कहेंगे अ फ्लॉक ऑफ बटरफ्लाइज। इसी तरह जो शहद की मक्खियाँ उनके लिए स्वार्म इस्तेमाल होता है, a swarm of bees. A swarm of bees attacked the girl girl. तो स्वार्म ऑफ बीज शहद की मक्खियाँ, अटैक्ट हमला करना, और गर्ल लड़की, शहद की मक्खियाँ, मक्खियों ने लड़की पर हमला कर दिया। अगर आप उनके छत्ते को नीचे गिराएं तो वो मिलकर हमला कर देती। इसी तरह ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स तुलबा या तालिब इल्मों को कहते हैं और इनका ग्रोह।
A group of students walk to the playground. इसका अगर हम Urdu तर्जुमा करें तो ग्रुप ग्रो, स्टूडेंट्स तालिब इल्म, वॉक्ड चलते हुए, टू द प्ले ग्राउंड, तालिब इल्मों का एक गिरोह खेल के मैदान की तरफ गया। Make sentences of your own using the given collective nouns. अब आपकी बुक में ये Collective nouns दिए हुए हैं, gang, team, herd, cluster and pride. आपने इनको सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना है, यानी जुमलों में इस्तेमाल करना है। तो पहले हम इनका मीनिंग देखेंगे और फिर इनको जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। गैंग, गैंग कहते हैं an organised group of criminals, यानी वो गिरोह जो मिलकर जुर्म करते हैं उनको गैंग कहते हैं। The bank was robbed by a gang of robbers, यानी टीम वो होती है a group of players forming one side in a competitive game और सपोर्ट। कोई प्लेयर्स होते हैं जो मिलके एक टीम बनाते हैं और वो फिर अपोजिट टीम से खेलते हैं। तो टीम जो है वो प्लेयर्स के लिए इस्तेमाल होता है स्पोर्ट में। तो जैसे पाकिस्तान की क्रिकेट टीम है, हॉकी टीम है, तो क्रिकेट टीम में ग्यारह लोग होते हैं, लेकिन ग्यारह लोग मिलकर एक ही टीम बनाते हैं क्योंकि टीम एक Collective noun है। अगर हम इसको सेंटेंस में इस्तेमाल करें तो a good leader makes a good team. जो गुड लीडर होता है वो एक अच्छी टीम बनाता है। तो प्यारे बच्चों, आप सब लीडर बन सकते हैं। द लीडर इन मी, आप सबके अंदर एक लीडर छुपा हुआ है। पैराडाइम कहते हैं वो ऐनक जिससे हम दुनिया को देखते हैं। आप अपने ऊपर जो है वो अपने अंदर अल्लाह ने आपके अंदर बहुत सारी सलाहियतें रखी हैं। आप अपने ऊपर फोकस करें बजाय बाहर से लीडर ढूंढने के। आप अपने अंदर एक आपका लीडर छुपा हुआ है उसको बाहर निकालें। Everyone can be a leader. आप, आप में से हर एक बच्चा लीडर बन सकता है। लीडर किसको कहते हैं? वो जो अपने अंदर तब्दीली लेकर आता है। चेंज स्टार्ट विद मी। आप अपने ऊपर काम करें, रोज़ की एक अच्छी बात अपनाएं, अपनी आदतें तब्दील करें, तो इंशाल्लाह एक दिन आपकी बहुत सारी खूबियाँ एक आपके अंदर जमा हो जाएंगी जो आप लोगों के बीच में देखते हैं, तो आपके अंदर जो एक लीडर छुपा हुआ है वो बाहर आ जाएगा। एवरी वन हैज़ जीनियस, अल्लाह ताला ने हर एक को अकल अता की है। तो प्यारे बच्चों, लीडर बनने के लिए जो ग्रेटेस्ट लीडर ऑफ वर्ल्ड है, जो दुनिया के सबसे बड़े लीडर हैं, वो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। उनकी ज़िंदगी को पढ़ें, सीरत को पढ़ें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करें और अल्लाह ने जो किताब भेजी है कुरान मजीद, उसको तर्जुमे से पढ़ना शुरू करें। और जो कुरान कहता है झूठ ना बोलो, हमेशा सच बोलो, किसी को तकलीफ़ ना दो, भलाई का हुक्म दो, वो करना शुरू कर दें तो एक दिन बड़े होकर एक आप सब में से हर कोई एक अच्छा लीडर बन सकता है।
फिर है हर्ड। हर्ड कहते हैं लार्ज ग्रुप ऑफ एनिमल्स। बड़े जो एनिमल्स या जानवर्स होते हैं उनको हर्ड कहते हैं। He raises large herds of cattle. जैसे लोग घरों में uh, या कुछ लोगों का ज़रिया माश होता है वो जानवर पालते हैं, तो जानवरों के गिरोह को ख़ास तौर पे वो जानवर जिनके हूफ होते हैं, खुर और सींग होते हैं, उनको हर्ड कहते हैं। कैटल भी जानवरों के लिए इस्तेमाल होता है। क्लस्टर, क्लस्टर एक जमघटा को कहते हैं। A group of similar things or people positioned or occurring closely together. जैसे हम आसमान के ऊपर देखते हैं तो हमें सितारों के क्लस्टर नज़र आते हैं, इसी तरह अल्लाह ने ये कायनात इतनी वसी बनाई है कि हम बाहर निकलते हैं तो इसी तरह जैसे हमारी कहकशां हैं ऐसे कहकशाओं के क्लस्टर हैं। ये कायनात की कोई हद नहीं है। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। अल्लाह हम अल्लाह ताला की बात सुने, उसको कुरान मजीद को तर्जमे से पढ़ें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको दुनिया में भी कामयाबियों से नवाजेगा और आखिरत में भी। Have a look at the cluster of galaxies in this photograph. आप देखें कि ये जो हमें सितारे नज़र आ रहे हैं ये असल में क्लस्टर्स ऑफ गैलेक्सीज हैं, कहकशाओं के जमघटे हैं। फिर है pride, group of lions. Group of lions को जो आ, शेरों का जत्था होता है उसको प्राइड कहते हैं। She saw pride of lions in forest. उसने जंगल में शेरों का जत्था देखा। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।